IPL 2025 से जुड़ी हुई जहाँ पर सन्राइजर जैदराबाद को एक तगड़ा जटका लगा है दिगज खिलाडी ने यहाँ पर सन्राइजर जैदराबाद का साथ छोड़ने का फैसला किया है और यह और कोई नहीं बलकि डेल स्टेन है डेल स्टेन काफी समय से कोच की भूमिका में नजर आ रहे थे IPL में सन्राइजर जैदराबाद के लिए लेकिन अब उन्होंने सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करते हुए एक लिखा है क्रिकेट अनॉसमेंट उन्होंने का कि सन्राइजर जैदराबाद को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया थेंक यू सो मच मैंने उनके साथ कुछ साल काम किया बोलिंग कोच की तरीके से मैं उनके साथ जुड़ा रहा IPL में बट अनफॉर्चुनेटली मैं यहां पर IPL 2025 में सन्राइजर जैदराबाद के लिए वापसी करता हुआ दिखाई नहीं दूँगा मैं यहां पर IPL 2025 में बॉलिंग कोच की भूमिका नहीं निभा पाऊंगा सन्राइजर जैदराबाद के लिए उन्होंने कहा हाला कि मैं यहां पर सन्राइजर जीट में तबदील करने की यहां पर कोशिश करेंगे लेकिन बड़ी खबर यही कि सन्राइजर जैदराबाद IPL में यहां पर डेल स्टेन बोलिंग कोच की भूमिका निभाते हुए नजर नहीं आने वाले हैं तो यह जो है सन्राइजर जैदराबाद के लिए एक बड़ा जटका भी साबिट हो सकता है क्योंकि साउथ अफरीका के स्टार दिगज गेंदबाज रहे है डेल स्टेन और काफी ज्यादा मदद यहां पर करते हैं यंग्स्टेर्स की और सन्राइजर जैदराबाद के कैंप में भी काफी ज्यादा अच्छा महौल रहता है लेकिन अब यहां पर फाइनल खेलने वाली आईपियल 2024 का सन्राइजर जैदराबाद उनके लिए एक बहुत बड़ा यहां पर जटका ही हो सकता है